अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है काशिफ और आप देख रहे हैं Electric Online. अच्छा जनाब, आपको अच्छी तरीके से याद होगा जिस वक्त ये MPPT charge controller नहीं आए थे तो भाई बड़े बड़े इन्वर्टर जो है ना उसमें ये फंक्शन होता था, यानी कि हम MPPT maximum power point tracking, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट लेने के लिए हमें बड़े बड़े इन्वर्टर्स के ऊपर पैसा लगाना पड़ता था। लेकिन भाई जब से ये charge controller आ गए ना, अब तो भाई बहुत ज़्यादा ही मॉडल आ गए इसमें, आम हो गए। तो भाई इसमें हम कम पैसों में अच्छे से अच्छा और ज़्यादा से ज़्यादा रिजल्ट ले सकते हैं। वो कैसे भाई, ये अब आपके सामने है। ये देखें जी, मैंने सिस्टम लगाया हुआ है, इसकी मैं आपको प्राइस भी बताता हूँ। अक्सर दोस्त मुझसे पिछली वीडियो में प्राइस पूछ रहे थे, मैंने कमेंट में बता भी दी थी, लेकिन मैं आपको ओपनली इस वीडियो में भी बता दूंगा, ठीक है। अच्छा ये देखें जी, अभी दिन का टाइम है, तकरीबन तकरीबन साढ़े पाँच से छः बजे का टाइम होगा, लेकिन सुबह सुबह भी अब मैं इसको सोलर पर करने लगा हूँ। तो यहाँ पर आप देख लें दिन के टाइम, यानी कि अभी सिर्फ रोशनी है, धूप अभी नहीं आई, तो भाई इस वक्त भी ये लगभग लगभग पैंतीस अम्पेयर जो है ये ऊपर से दे रहा है। ढाई सौ वाट के चार पैनल लगे हुए हैं, ठीक है, यानी कि देख लें अभी दिन का टाइम है, तो भाई ये पीक टाइम में तकरीबन लगभग लगभग फिफ्टी टू फिफ्टी के करीब अम्पेयर देता है, ठीक है ये। और अगर ये बड़ा पैनल हो तो भाई वो तो कमाल के अम्पेयर दे रहे हैं। मैंने अक्सर लोग मुझे बताते हैं और हमने देखा भी हुआ है फिटिंग करते दौरान कि बड़ा पैनल जो है पाँच सौ पचहत्तर, पाँच सौ जो चालीस वाट के जो पैनल है वो एक पैनल जो है वो MPPT के साथ तीस तीस अम्पेयर भी दे रहा है, ठीक है, पच्चीस से तीस अम्पेयर। हालांकि विदाउट MPPT वो पंद्रह तक अम्पेयर देता है। तो भाई MPPT का ये इतना ज़्यादा फ़ायदा हो गया है। तो ये सूरत हाल है। MPPT जो charge controller है, आप बड़े इन्वर्टर पे पैसा लगाने के बजाय इस MPPT charge controller पे पैसा लगा दें, ठीक है। तो ये आपको तकरीबन तकरीबन मेरे ख्याल से बीस से पच्चीस हज़ार के दरमियान में मिल जाएगा। ना कि आप जो charge controller हैं, बड़े बड़े इन्वर्टर्स हैं, उनको आप तकरीबन तकरीबन नब्बे हज़ार, एक लाख, एक लाख बीस हज़ार पर ख़र्चा करें, आप ये छोटा charge controller ले लें MPPT में। अच्छा ये देखें जी, ये सिंको MPPT charge controller है, इसकी डिटेल ज़रा मैं आपको बता दूं। बारह वोल्ट के ऊपर ये आप इसके साथ देख लें भाई, सोलह वोल्ट से नब्बे वोल्ट तक मैक्सिमम पीवी रेंज है इसकी, और इसी तरह आप हज़ार वाट के पैनल लगा सकते हैं। और इसी तरह अगर आप इसको डबल बैटरी के साथ लगाना चाहें तो आप ये इसके साथ जो है दो हज़ार वाट के पैनल लगा सकते हैं। उसमें फिर इसकी पीवी रेंज जो है वो एक सौ बीस तक चली जाती है, ठीक है, मैक्सिमम पीवी रेंज। तो भाई अच्छा एक और चीज़ बता दूं, आ, सबसे पहले मैं आपको इसकी प्राइस बता दूं। ये जो सिस्टम लगा हुआ है, मुझसे अक्सर दोस्त पूछ रहे होते हैं, ये यूपीएस वाला सोलर सिस्टम है। इसकी ये तकरीबन तकरीबन सब कुछ मिलाया जाए, UPS, charge controller, battery, wiring, solar panel, stand, otherwise सब कुछ चीज़ें ए टू जेड, तो तकरीबन तकरीबन एक लाख अस्सी हज़ार से दो लाख के दरमियान में इसका ख़र्चा आ रहा है इस वक्त, ठीक है। तो ये आप सिस्टम लगाएं भाई, इस सिस्टम का फ़ायदा ये आपको ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट मिलती है, यानी कि आप अपनी मर्ज़ी से चेंज ओवर के थ्रू सोलर से मैक्सिमम जो है वो आउटपुट लेकर इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। बिजली के रेट आज आजकल आपको पता ही है भाई बहुत महंगी हुई है, तो ज़्यादा से ज़्यादा भाई सोलर से ही फ़ायदा उठाएं, ठीक है। यूपीएस वगैरह अगर आपके घर में पड़ा हुआ है तो सिर्फ पैनल और ये MPPT charge controller लें और भाई दिन के टाइम इसको आप चेंज ओवर के थ्रू सोलर पे कर दें और अपनी बैटरी को चार्ज करवाएं। बैटरी वो चार्ज भी साथ साथ कर रहा होगा सोलर जो प्लेटें, और भाई यूपीएस के थ्रू आप अपने घर का लोड भी चला रहे होंगे जो पंखे वगैरह हैं आपके पास, ठीक है। अब इसकी मैं आपको एक और चीज़ बताने लगा हूँ। भाई अक्सर दोस्त मुझसे सवाल पूछ रहे होते हैं और मैंने आपको बताया भी हुआ, आप पूछ लिया करें। सोलर अगर आप लगा रहे हैं, आपको समझ नहीं आ रही तो भाई आप मुझसे सवाल कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, आपको इंशाअल्लाह ताला उसका जवाब मैं दे दूंगा। लेकिन आप जब सवाल करते हैं तो उसकी पूरी डिटेल लिखा करें कि आपका इन्वर्टर कौन सा है, उसकी पीवी रेंज कितनी है, ठीक है। अक्सर दोस्त पूछ रहे होते हैं कितने पैनल लगेंगे फलां इन्वर्टर के साथ, तो भाई उसके साइड पे एक स्टिकर होता है, आप उसको देखकर ये बता दिया करें कि इसकी मैक्सिमम पीवी रेंज कितनी है, ताकि मैं आपको फिर उस हिसाब से गाइड कर सकूं, ठीक है। तो भाई ये आज की छोटी सी वीडियो है। वीडियो बनाने का मकसद ये है कि भाई MPPT solar charge controller पे आप पैसा लगा दें, ना कि बड़े इन्वर्टर पे आपने पैसा जो लगाना है उस पे आप अपना पैसा बैन करें। अगर आप छोटा सोलर सिस्टम लगा रहे हैं तो भाई इन्वर्टर की ज़रूरत नहीं, ये वाला सिस्टम लगा लें और उसके साथ MPPT charge controller लगा लें। जो आप फंक्शन एक लाख में ख़रीदना चाह रहे हैं वो यहाँ पे आपको बीस से पच्चीस हज़ार में मिल सकता है। तो जनाब ये सारा सीन है। सोलर जो है सिस्टम लाजमी लगाएं, चाहे छोटा सोलर सिस्टम लगा लें, लेकिन भाई लाजमी लगाएं। उसकी वजह मैं आपको बता चुका हूँ, बिजली के रेट बहुत ज़्यादा हैं भाई। खाली एक पंखा भी चला लो तो भाई अच्छे भले यूनिट कंज्यूम हो जाते हैं और अच्छा भला बिल आ जाता है। तो भाई ये सोलर सिस्टम छोटे से छोटा लगा लें और अपने अगर ज़्यादा से ज़्यादा बिजली बचाना चाहते हैं, यूपीएस वगैरह आपके घर में लगा हुआ है तो भाई ये वाला सोलर सिस्टम लगा लें। ये वाला कौन सा सोलर सिस्टम है इसकी डिटेल मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ वीडियो में, डिटेल भी दे दूंगा, डिटेल से एक एक चीज़ बता दूंगा आपको, उसके कनेक्शन भी बता दूंगा। एक दोस्त मुझसे पूछा था इसके कनेक्शन भी आप बता दें, तो भाई कनेक्शन के बारे में भी मैं बता दूंगा ताकि आप दोस्तों को पता चल जाए और आप खुद कनेक्शन कर सकें। मैं शुरू से कहता आया हूँ सोलर सिस्टम आप खुद लगाएं ताकि आपका इंटरेस्ट भी बढ़े और आपने जो आपको बचत आप ज़्यादा से ज़्यादा कर सकें और आपको समझ आ सके कि मैंने खुद इसके कनेक्शन किए हैं, इसको आगे बढ़ाना कैसे है और इससे ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट मैं कैसे ले सकता हूँ, ठीक है। कनेक्शन के बारे में भी बता दूंगा और भाई इस पर आपको कॉस्ट मैं बता चुका हूँ। बाकी अगर और आपने वीडियो देखनी है कि भाई ये कैसे मैंने लगाया हुआ है, उस पर क्या क्या चल रहा है, वो मैं इसका लिंक लगा दूंगा, आप जाके डिस्क्रिप्शन से जाके वो लिंक इस पर क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी, समझ में आ गई तो भाई लाइक कीजिएगा। चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम आया है तो भाई सब्सक्राइब करना तो लाजमी से बनता है। मिलते हैं इसी तरह किसी नई वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।